इसी बीच बड़ी खबर अपने दर्शकों को बताएंगे 13 सीटों पर मद्दान लगातार जारी है लखीमपूर कीरी में EVM खराब होने की जानकारी मिल रही है बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं मेनानी के बूत नंबर 6 की संख्या पर EVM खराब होने की जानकारी मिल रही है EVM खराब होने से मद्दान यहां पर रुका हुआ है सुबा तर्के अपना अधिकार का इस्तमाल करने के लिए लखीमपूर कीरी में भी लोग पहुँचे हुए है लेकिन देखी कुछ गरवडी आ गई है EVM में खराबी की जानकारी मिल रही है जिसको दुरुस्त करने की तैयारी भी पूरी कर रखी है हमाँ प्रशासन की तरफ से गरुच जैसे ही कर ली जाएगी मद्दान फिर्से शुरू होगा लेकिन EVM खराब होने की जानकारी सबसे पहली लखीमपूर खिरिस से आई है बूठ संक्याद 6 के हम बात कर रहे हैं जहां पर EVM खराब होने की जानकारी मिल रही है हमारे साथ लगातार हमारे महमान जुड़े हुए है उनसे रियाक्शन तो लेंगे मदान की पर चहचा तो करेंगे लेकिन सबसे पहले उननाव चलेंगे जहां से हमारे साथ अनुच इस समय मौझूद है अनुष देखे उन्नाव का चुराव तो यहाँ पर साक्षी महाराज के लिए हैट्रिक का चुनाव है जीत की हैट्रिक लगाते हुए नजर आ रहे हैं वहाँ पर वोटर से हमारे साथ कुछ युवा वोटर पहुद है कि इस मुद्दो को लेकर आप वोट डालेंगी तो बिल्कुल लोग अपने अपने मुद्दो के साथ में घरों से बाहर निकल रहे हैं आप बने रहेगा आप खास पैनल भी हमारे साथ में जुड़ा हुआ है अशोक यादव के पास में चलते हैं प्रवक्ता है समाजवारी पार्टी से अशोक जी तेरा सीटों पर वोट कास्ट हो रहा है कितनी उमीद हैं समाजवारी पार्टी को सबका प्रियास सबसे बड़ा मुद्धा है राष्ट पार इस देश के लिचुना हुआ है और आश्की बाद हमें राम लला का जो पांसो साथ रहा है अगर हिम्मा ठक है मां का दूद प्या है तो मस्जिद को विकार कहके देखो तर्यों विकार कहके दोगों अब बहुत संकिक घिन्दू का अम्मा कर रहे हैं और इस चुनाव में इसका सटीक जवाब इस दुश्टां कि रहे हैं कि अधिया लगा तर्वाज़ परमला के सिटी आ रहे हैं परमला के सटीक जवाब इस दुश्टां कि अधिया रहे हैं अधिया परमला के सटीक जवाब इस दुश्टां कि अधिया रहे हैं इसी पर रियाक्शन ले लेते हैं आशोक यादव जी तेरा सीटों से में से कितनी उमीद है ये तो आप बताईएगा साक्षी महराज का बयान सामने है मुझे लगता है आपने भी सुना होगा वो कह रहे है कि विपक्ष तो हमें बैटे बिठाए मुद्दा दे देता है इकाई में सिमटने जा रहा है मैं इस बात की गारंटी के साथ बोल ला हूं दहाई से एकाई में आकड़ा सिफ्ट होने जा रहा है क्योंकि वहां जो बिभूतियां भारतियं दा पाटिक तरफ से लड़ रही है किससानों तरफ बेकार है अब ये तो समाझ भाली पाटी की नेता की तरफ सी स्थेटमेंट दिया गया ताप लूग बैठे-बिठारे मुद्धा दे देते हैं तेखे राम मंदिर के उपर सबसे पहले सवाल अगर किसी ने खड़ा किया तो हिंदु धर्म के जो सबसे सरवोच धर्म गुरु संकराचारे लोगों ने सवाल किया हमारी पिपक्ष के लोगों ने सवाल नहीं खड़े किया है तो जो सवाल संकराचारे जी ने खड़ा किया थ लेकिन राम मंदिरी के ऐसा मुद्धा है जहां पर लोगों की आस्था जरूराहत होती है आप मेरी ये बात तो मानते होंगे अब ऐसे में लोग सबा एलेक्शन चल रहा है एक तरह आप लोगों को अपने पक्ष में लाने की अपील कर रहे हैं वहीं दूसरी तरह आपका कोई नेता इस तरह का स्टेट्मिन दे रहता है जिससे लोगों की आस्था को ठेस पहुंश्टी है तो सर लुक्सान तो फिर आप जिनता पाटी ने लाया इस देश में लेकिन अशोग जी राम मंदिर को राम गोपाल यादव का बेकार बता देना ये भी अपने आप में बहुत गलत स्टेट्मिन्ट आप कह सकते हैं अगर उनको उसके धांचे पर वास्तू पर बात करनी थी तो किसी और तरीके से भी किन हैं जहां पर बीजेपी ने सूपड़ा साफ किया था विपक्ष का पिछली बार इस बार आपको क्या लग रहा है 2024 में क्या कमल खिलने ही जा रहा है या पिर चिरौती यहां पर टक्कर की देखी जाएगी विपक्ष की तरफ से देखे चौते चरण के इस चुनाव से साफ पूरी तरह से चित्र साफ हो जाएगा चुनाव का रुख किदर जा रहा है खास करके उत्तर प्रदिस में 13 सीटे पिछली बार या दो हजार उननीस में 69 परस्ट लगभग 69 परसेंट के मतदान हुए थे और यदि इस बार यहां रिपिट होता है हम लगभग मतदान का प्रतिशत इसी के आस पास रहता है तो निश्यत तोर पर यह रिपिट हो सकता है उस दिसा में बात मानी जाएगी यदि यह रिपिट नहीं होता है तो खास करके उन लोगों के लिए यानि कन्नोज एक ऐसी सीच है आप अजे टेनी ज सबसे मातकूल है यहां विपक्ष के लिए करो और मरो की स्थती है लगातार 2014 के बाद फिर 2019 के बाद फिर 2024 में यदि बाहर होते हैं तो इनके लिए यह बहुत कठिन दोर हो जाएगा और भाजपा के लिए इस पर हैट्रिक करपाना विए आपकी इस बात से मुझे लालू प पर्सेंट गिर रहा है जो वोट पर्सेंट गिर रहा है उससे क्या लग रहा है आपको के मतदान वाके में पिछले बार जैसा प्रदर्शन दिखा पाएगा पक्ष सरकार के लिए बीज़ेपी की तरफ से पर ये तो अभी चार च्छे मेजे तक का समय है और इतनी जल्दी इसका हकलीन करना जरा है लेकिन पीछे के जो तीन के हुए हैं ओ मतप्रसत चिंता जनक है ऐसे में न्यूजेटीन लगातार सारे एंजियो सारे सरकारी संस्थाएं अपील कर रही है कि अच्छे रास्ट के यहीं अपील कर रहा है और साथी शाम तक तस्वीर कुछ हद तक इस पास रोती हुए नजर आएगे उमेश के पास में चलते हैं उमेश बताइए क्या हल चल आपके आज पास लोगत अंदर के महापर्व को सेलिब्रेट किया रहा है और लंबी-लंबी कतारे देखने को मिल रही है लखीम पूर खीरी शेत्र में जबर्दस उस साह लोगों के बीच देखने को मिल रहा है भारती अंता पार्टी की तरफ से यहां केंद्रिय ग्रह राजिय मंत्री आजय जैसे लोगों में जोश है उस्सा है और लखिमपुर खीरी के मौसम का मिजाद भी आज बदला हुआ है रिमजिम फुहारे भी यहां पड़ रही है बावजूर इसके यहां पर लोग कतार बद्ध हैं और अपनी बारी के अंदिजार कर रहे हैं हम सीदा कुछ लोगों से ब लंबी कतार में लगे हुए हैं क्या मुद्धे हैं क्या सबसे बला मुद्धा इस बार की चुनाओं में यह मुझास का है हम विकास का मुद्धा सबसे बला मुद्धा है development होना चाहिए और आजया मीश्री भारतिनिता पार्टी की तरफ से उम्मीदवार हैं कैसी फाइट य कि किस सथैंसे ज Tib fui क् वंग तक फिरी के क्या राजनेली में है है और जिस तरह से लोगों का उस्ताह को देखने को मिल रहा है वह ये बताने के काफी है कि कैसे यहाँ पर मतदाता अपने अधिकार का प्रेयों करने के लिए पहुंचे हुए आरंदुबे जी एक बार फिरसे में आपनी के पास में आऊंगी कनौर सीट भारती जनता पार्टी के लिए कितनी बड़ी चुनौती आप देख रहे हैं क्योंकि एक जो लंबा कारिकाल रहा है समाजवादी पार्टी की यह सीट रही है सपा का इसे गड़ कहा जाता है अब अखिलेश यादव इस सीट से चुनाव लड़ रहे हैं मैं देखिए डिम्पल भी चुनाव हरी है और अकलेश भी चुनाव हरी है वही सार तो हार हुई ना सपा की मैं बता रहा हूँ ऐसा नहीं है उत्तर प्रदेश में जिन सीटों को किला और गड़ कहा जाता था उनको भारती जनता पर्टी ने जितने का काम किया कहा जाता था रामपूर आजम का किला है वो गिर गया और आजम गड़ को कहा जाता था सपा का गड़ है वो गिर गया ना आजम का किला बचा ना सपा का गड़ बचा अमेठी कहा जाता था कि राहूल गांदी जी की विरासत है थोड़के बाग गया मेठी इम्मत नहीं जुट आपाई श्मृति जी के खिलाब चुनाव लड़ने की तो माता जी को रिटायर करके और वहां से चुनाव लड़ने की तो किले और गड़की जो भी हरनाए थी उत्तर प्रदेश में उसको भाजपा ने तोड़ने का काम किया है आदरनी प्रदान मंतिर नरेंदर मोदी जी के अशोग जी क्या लग रहा है आपको कनोज में सुबरत पाठक वर्सेज अखिले श्यादव क्या कहती है यह लड़ाई किसके खाते में जाने वाली है सीट आप इसमें जवाब जरूर दीजेगा लेकिन एक बड़ी जानकारी अपने दर्शकों को दे देते हैं बहराइच से जहां पर EBM खराबी की जानकारी मिल रही है